सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 19 अगस्त 2024 दिन सोमवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के श्रावण पूर्णिमा है। आज सोमवार है और श्रावण नक्षत्र है और शोभन योग है। साथ ही आज विष्टिकरण है जिसे आम बोलचाल की भाषा में भद्रा कहा जाता है। तैतुलकरण है। आज चंद्रमा साय 7 बजे तक मकर राशि में है, उसके बाद kumb राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो पूर्व या दक्षिण दिशा की यात्रा आज लाभदायक हो सकती है। आज समस्त भारत में रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाएगा। रक्षा सूत्र को भद्रा में बांधना शास्त्रों के अनुसार गलत माना गया है। भद्रा दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगी, उसके बाद ही रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाना चाहिए। आज श्रावण मास का पांचवा और अंतिम सोमवार का व्रत है। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। हम बहुत बार बिजनेस ट्रेवल पर निकलते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पूरे दिन की ट्रेवलिंग बेकार चली जाती है। जिस किसी कार्य विशेष के लिए यात्रा की जाती है वे सब पूरे नहीं हो पाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रतिदिन एक दिशा विशेष में दिशा शूल होता है। उस दिशा शूल में यात्रा करने से यात्रा में कोई लाभ नहीं होगा। कुछ मामलों में देखा जाता है कि आपको किसी यात्रा पर निकलना आवश्यक है, लेकिन वह दिन शुभ दिशा का नहीं है या फिर जिस दिशा में यात्रा करनी है उस दिन दिशा शूल का दोष है। इस स्थिति में आपको घर से निकलते समय एक छोटी कटोरी में दही में चीनी मिलाकर सेवन करना चाहिए। यह उपाय दिशा शूल के दोष को नष्ट करता है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोग दूसरों के कामों में हस्तक्षेप नहीं करें, अन्यथा आपकी परेशानी बढ़ जाने का अंदेशा रहेगा। सुख सुविधा पर खर्चा करने का मन बन सकता है। गोचर ग्रह खास तौर पर चंद्रमा आपके पक्ष का है, इसलिए महत्व के कार्यों को शीघ्रता से करना चाहिए जिससे अच्छे समय का अधिकाधिक लाभ लिया जा सके। वृषभ राशि वाले लोगों की किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलाकात हो सकती है। परिजनों से विचार भिन्नता के कारण मानसिक शांति के भंग हो जाने का अंदेशा बना रहेगा। बिजनेस करते हैं तो आपको कोई अच्छा सौदा या पार्टनर मिल सकता है। कर्मचारी वर्ग को उच्च अधिकारियों का वरदहस्त प्राप्त हो सकेगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए धनोपार्जन के अतिरिक्त उपायों के कारण आर्थिक स्थिति में सुधार की संभावना बनी रहेगी। यदि बिजनेस यात्रा करते हैं तो लाभ होने की संभावना रहेगी। नौकरी करने वालों के लिए आज समय अच्छा है। भाग्य साथ देगा। लोगों की धारणा आपके प्रति सकारात्मक रहेगी। कर्क राशि वाले लोग आज मधुर वाणी से अपने काम पूरे करवा सकते हैं। कार्यों में सफलता मिलेगी और स्वास्थ्य लाभ होगा। पर्यटन की योजना बन सकती है। कर्मचारी वर्ग को उच्च अधिकारियों का आशीर्वाद प्राप्त हो सकेगा। पीछे किए गए प्रयासों में कुछ प्रतिफल प्राप्त होने की आशा रखी जा सकती है।
सिंह राशि वाले लोगों के लिए ऑफिस में अधिकारियों से संबंध अच्छे होंगे, इसीलिए अपनी कोशिशों में तेजी दिखानी चाहिए। बिजनेस करने वालों को किसी नए काम की पहल करनी चाहिए और दूसरों की मदद के लिए आगे आना चाहिए, लेकिन सावधान रहने की भी आवश्यकता है, क्योंकि जिन लोगों पर आपको भरोसा है वे दगा कर सकते हैं। कन्या राशि वाले लोगों के लिए आर्थिक स्थिति में भारी उथल-पुथल की आशंका दिखाई देती है। बहुत प्रयासों के बाद भी जरूरी नहीं कि आप कुछ अच्छा प्राप्त कर ही पाएं, इसलिए आज आप जो भी करें उसको सकारात्मक मन से करना होगा। शांत बने रहें। यदि व्यापारिक यात्रा है तो आज नहीं करनी चाहिए। तुला राशि वाले लोगों के लिए गोचर ग्रहों में चंद्रमा अच्छी स्थिति में है, इससे आज किस्मत साथ देगी। किसी की साझेदारी में बिजनेस की चर्चा हो सकती है। छोटे लेवल का नया काम शुरू करने के लिए दिन बेहद अच्छा है। जिस काम में आप लगातार लगे हुए हैं उसमें लाभ होने की संभावनाएं दिखाई देती हैं। वृश्चिक राशि वाले लोगों के नए लोगों से संबंध बनेंगे, जिनसे आपको भविष्य में लाभ होने की संभावनाएं बनती दिखाई देती हैं। आज का दिन अच्छा व्यतीत होना चाहिए। नए लोगों से भी कांटेक्ट हो सकता है। एक से अधिक विकल्पों पर विचार करें तो शायद साय तक कुछ हासिल कर पाएंगे। अपनी सेहत का ध्यान रखें। धनु राशि वाले लोगों के लिए आज आसानी से कुछ नहीं होगा। अतिरिक्त मेहनत की आवश्यकता दिखाई देती है। दिन की शुरुआत से ही कोई चिंताजनक बात सामने आ सकती है। परिजनों से सहयोग की आशा नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि गोचर का चंद्रमा आपके पक्ष का नहीं है। लोग आपका कारण ही विरोध करते नजर आएंगे। मकर राशि वाले लोगों को रुका हुआ पैसा मिल सकता है। किसी पुराने परिचित या मित्र से मुलाकात होगी। आपका व्यवहार और स्वभाव कई लोगों को आपके ओर आकर्षित कर सकता है। यदि शेयर बाजार का काम करते हैं तो लाभ के सौदे हो सकते हैं। घर परिवार पर कोई मांगलिक उत्सव आयोजित हो सकता है। kumb राशि वाले लोगों के लिए अशुभ केतु के कारण बड़ा उलटफेर संभव है, इसलिए जोखिम का कार्य नहीं करें। खासतौर पर शेयर मार्केट का काम करने वाले लोगों को आज बड़े सौदे करने से बचना चाहिए। पूरा दिन बेचैनी और मानसिक परेशानी में व्यतीत हो सकता है। अच्छे समय का इंतजार करें। मीन राशि वाले लोग आज लोगों की मदद करेंगे तो भविष्य में आपको आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होंगे, लेकिन दूसरों से अकारण ही उलझना आपके लिए अच्छा नहीं होगा। केवल मेहनत से ही पैसों का फायदा मिलेगा। नौकरी में प्रमोशन या वेतन बढ़ाने की कोशिश सफल हो सकती है। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब है तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.com के साथ।